सफेद सोने के लिए प्रसिद्ध निमाड़, जहां अधिकतर किसान अपने खेतों में कपास की फसल लगाते हैं। दिनांक अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार बाईस को वसुधा स्वराज प्राइवेट लिमिटेड करही के मार्गदर्शन में कपास का अधिक उत्पादन के लिए जैविक किसानों का प्रशिक्षण कार्यक्रम कैलाश पिता भगवान पाटीदार भूदरी के खेत में किया गया। कपास की अधिक पैदावार बढ़ाने को लेकर भारतीय किसान संघ के महाराष्ट्र इकाई से वैज्ञानिक व किसान माउली कापसे ने किसानों को खेत में जाकर उन्हें कपास की पैदावार अधिक लेने के लिए तकनीकी जानकारी दी गई। कपास को कितनी दूरी और किस प्रकार के कीटनाशक का उपयोग करना चाहिए और कौन से समय किस प्रकार के पौधे की टहनियों की कटाई करना चाहिए, जिससे फसल का उत्पादन अच्छे से हो व दुगुना हो और किसानों को अधिक लाभ हो। महेश्वर से दिलीप यादव की रिपोर्ट।
हमारे चैनल के माध्यम से आज हमारे ग्राम भूदरी में ये वसुधा जैविक खेती के संबंध में कुछ प्रशिक्षण अधिकारी बाहर से आए हैं, उनसे हम संपर्क करेंगे कि जैविक खेती किस प्रकार की जाती है। उन्होंने किसानों को समझाया है और सारी विस्तृत जानकारी उनसे हम समझेंगे और किसानों को बताएंगे। आइए हम मिलते हैं अधिकारियों से। तो मैं और जो खेती के संबंध में जो जैविक खेती की जाती है उसके संबंध में किसानों को अधिकारियों ने समझाया है, उनसे अपन विस्तार में जानकारी लेते हैं कि किस प्रकार किसानों को समझाया है। सर, आप कहाँ से हो,
मैं महाराष्ट्र से हूँ।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम माउली कापसे है।
सर, ये खेती जैविक खेती किस प्रकार की जाती है और आपने क्या समझाया किसानों को, उसके बारे में हमारे चैनल के माध्यम से थोड़ा किसानों को बताएं किस प्रकार खेती की जाती है।
हम्म, क्या है ना, अभी यहाँ पे जो प्रश्न हुआ है वो कपास के बारे में हुआ है। महाराष्ट्र में भारतीय किसान संघ के माननीय दादा लाड है, जिन्होंने कपास के बारे में संशोधन किया है, जो एकड़ के हिसाब से कम से कम तीस कुंटल तक आप उत्पादन ले सकते हो।
जी,
उसका एक तंत्र है, उसका एक गणित है, उस तरह से आप ले सकते हो। और रही जैविक खेती की बात, तो जैविक खेती का जो अभ्यास जो है ना, तो भारत में प्राचीन काल से हुआ है। जैसे कि वेद से लेकर आगे भी बहुत सारे ऋषि मुनियों ने अलग अलग ग्रंथ खेती के बारे में बनाए हुए हैं। जैसे कि पराशर ऋषि का कृषि पराशर है, वृक्ष आयुर्वेद है, कश्यप कृषि सूक्त है। और इस समय में भी बहुत सारे अलग अलग लोगों ने रिसर्च किया। जैसे हमने सुभाष पालेकर का नाम सुना है, महाराष्ट्र में मोहन देशपांडे सर है, जिन्होंने बहुत बड़ा खेती के विषय में तंत्र निकाला है, उसका नाम ऋषि कृषि तंत्र है। या सूक्ष्म जीव शास्त्र है अपना, या विद्यापीठों का अपना सेंद्रिय खेती का है। तो इन सारे के विषयों के बारे में स्टडी की, उसका ठीक से अध्ययन किया, उसके बाद में किसानों को पढ़ाना शुरू किया, तो उसका रिजल्ट मिल रहा है।
ये किसानों को आपने जो बताया कि जो जैविक खेती की जाती है कपास के संबंध में, तो कपास किस अवधि में लगाना चाहिए, किस समय में लगाना चाहिए, कैसी कटिंग होगी, क्या होगा, इस पर इसमें थोड़ी जानकारी हमारे चैनल को चाहिए।
कपास जो है ना, तो वो बारिश के समय में ही लगाना चाहिए ठीक से। कोई कोई किसान थोड़ा सा पहले भी लगाते हैं मई महीने में, वो भी लगा सकते हैं। लेकिन कपास का क्या है कि कपास के कपास को दो तरह की शाखाएं होती है। एक जो होती है वो हमें अच्छे तरीके से फल देती है, दूसरी जो ब्रांच रहती है ना, ये कपास को फ़ायदा कम पहुंचाती है और नुकसान ज़्यादा देती है, उसे हम मोनोफोडिया बोल सकते हैं। ये मोनोफोडी जो होती है ना, इसे बचपन में कट कर देना चाहिए। ये मोनोफोडी जो है ये कपास का कम से कम पचास से लेकर सत्तर प्रतिशत तक का भोजन खुद ही खा जाती है। अगर ये भोजन अगर हम बचा सके और पौधों को अगर दे सके तो पौधों की जो फल ब्रांच है ना, उसका विकास अच्छा होता है। उसके ऊपर जो झुंडू लगते हैं उनकी भी साइज़ बढ़ती है, उसका भी वजन बढ़ता है। तो इसलिए मोनोफोडी अगर बचपन में कट कर दिया और सही समय पर अगर कपास की अगर हाइट कट कर दी, जैसे कि हम क्या करते हैं ना कि कपास जो है वो तीन बाय एक के ऊपर लगाते हैं, लेकिन यहाँ पर जो हमारे स्थानिक किसान जो है ये कम से कम चार बाय दो तक कपास लगाते हैं। चार बाय एक तक दो पर इनको लगाना क्यों पड़ता है? क्योंकि कपास बहुत।
और वो निश्चित है कि उतना मिलेगा। तो वो जो खर्चा हो रहा है अभी, वो भी अगर बच जाए, वो शाखाएं काटने की ज़रूरत ना पड़े, उस पौधे में जन्म जाती वो शाखाएं ना आए, तो ऐसा प्रयास हम करेंगे, उसके लिए मैं आया
और ये अभी आपने जो प्रशिक्षण किया है ये इन किसके खेत पे किया है, किसान का नाम क्या है वैसे?
जी। यहाँ हमारे हमने यहाँ जो बुदरी गांव है और शांति कैलाश भाई पाटीदार जी के खेत पर हमने किया है। ये वसुधा और वसुधा अभियान से बहुत समय से जुड़े हुए हैं, शायद दस साल से जुड़े हुए हैं, बीस साल बीस साल से ये जैविक खेती कर रहे हैं। इनका बहुत शौक़ है इनको। अब तो इनका खेती करना और वो भी जैविक खेती करना इनका शौक़ बन गया है। और इनको देखिए कितने इन्होंने ये केचुए के लिए ये बना रखे हैं और जीवामृत बना रहे हैं, घन जीवामृत बना रहे हैं, वर्मीवाश डाल रहे हैं, दूसरा तांबे वाला छाछ हर बीमारी को जो बचाता है, पौधे से पौधे को हर बीमारी से बचाता है, उसका प्रयोग कर रहे हैं। तो ये बहुत अग्रणी किसान है जैविक खेती के लिए, इनके खेत पर हमने ये प्रशिक्षण दिया है।
चलो आइए हम बात करते हैं हमारे जो ग्राम के किसान हैं और जिनके खेत पे प्रशिक्षण हुआ है उनसे अपन संपर्क करेंगे कि उनको जो बाहर से अधिकारी आए हैं उन्होंने क्या समझाया और उनको इस खेती से क्या क्या लाभ हुआ है और ये खेती कब से वो लोग कर रहे हैं और अपन उन्होंने अभी इस खेती के लिए कितने लोगों को प्रेरित किया है, उनसे हम आगे की चर्चा करेंगे। क्या नाम है आपका?
नमस्कार, मैं कैलाश पाटीदार, ग्राम भुदरी, तहसील maheshwar, जिला खरगोन से हूँ।
आपके यहाँ ये खेती, जैविक खेती आप कब से कर रहे हो?
जैविक खेती में दो हज़ार दस से कर रहा हूँ और इससे पहले भी करते थे, बाकी रूटीन में दो हज़ार दस से आए हम।
आपको जैविक खेती से अभी तक कितना लाभ हुआ है?
जैविक खेती से तो लाभ अच्छा हो, जो रासायनिक वाले दे रहे थे खाद दवाई, उनसे मेरे को कम खाद दवाई लग रही है और अच्छा सा अपन को उत्पादन मिल रहा है। और मेरे गेहूँ पच्चीस सौ रुपये क्विंटल तक से अट्ठाईस सौ रुपये क्विंटल तक, पैंतीस सौ रुपये क्विंटल तक भी बिके हैं।
सुभाष पालेकर जी के।
आपने अभी तक जैविक खेती से कितने किसानों को जोड़ा है अपने गांव में?
अपने गांव में करीबन दस से पंद्रह बीस किसान जुड़ चुके हैं और बाहर के भी बहुत से किसान जुड़ चुके हैं। मेरे यहाँ देश कई देश विदेश के यहाँ देखने भी आ चुके हैं।
और सुनने में आया था आपने एक समस्या भी बताई थी कि आने वाले जो आपको रास्ते में आने में भी कोई समस्या आती है, तो आपने किसी अधिकारी से संबंध में बात करी थी क्या इस?
हाँ, रास्ते के बारे में मैंने कलेक्टर साहब को भी शिकायत दर्ज करवाई थी, एक सौ इक्यासी पे भी कई बार शिकायतें की और तहसीलदार महोदय जी को भी की, मौके पर सब देख भी गए, बाकी मेरा रास्ते का अभी तक निराकरण नहीं हुआ कुछ।
तो आप क्या चाहते हो शासन से?
शासन से यही चाहते हैं कि खेत में मेरे यहाँ इतने देश विदेश के और ये ट्रेनिंगें सब कुछ होती है जैविक के बारे में, तो कम से कम यहाँ खेत में आने का जो रास्ता है वो मेरे को एक सही रास्ता मिले ताकि मेरे यहाँ खेत में आने वाले किसानों की और तादाद बढ़ सके।
जैविक का हब है कि
अगर सही समय अगर बचपन में अगर कट कर दिया तो जगह भी मिलेगी और हम तीन बाई के ऊपर कपास भी लगा सकते हैं। अगर तीन बाई के ऊपर कपास लगाया तो पौधों की संख्या जो है ना वो कम से कम एकड़ के हिसाब से चौदह हज़ार बैठती है।
रासायनिक खेती और जैविक खेती में अगर खेती किसान करता है जैविक खेती, तो उसमें प्रति एकड़ कपास की खेती में कितना मुनाफा होता है?
जैविक खेती में अगर आपने दादा लाड जी का अगर तंत्र अगर यूज़ किया ना तो जैविक खेती में आप कम से कम बीस क्विंटल से लेकर तीस क्विंटल तक आराम से उत्पादन ले सकते हो दोनों का।
रासायनिक खेती में ये यही हुआ अगर किया जाए तो क्या कितना मिलेगा?
नहीं, रासायनिक खेती में क्या है ना कि उत्पादन हर साल कम होता जा रहा है। अभी जो किसान है जो हमारे यहाँ के स्थानिक जो है पंद्रह बीस साल पहले कम से कम एकड़ के हिसाब से पंद्रह बीस क्विंटल तक उत्पादन लेते थे, लेकिन अभी पिछले पंद्रह साल से कम होते होते वो इस साल पाँच छः क्विंटल तक आ गया एकड़ के हिसाब से, ज़्यादा नहीं हो रहा है। मतलब रासायनिक खेती अगर करोगे तो और उत्पादन घटता चले जाने वाला है, क्योंकि रासायनिक खाद की वजह से हमारी ज़मीन खराब हो रही है, जो हम केमिकल स्प्रे कर रहे हैं उसकी वजह से मित्र कीट मर रही है, और जो शत्रु कीट जो है उनकी भी क्षमता जो है बीज पचाने की वो भी बढ़ रही है, इसलिए स्प्रे हमारे ज़्यादा बढ़ रहे हैं। मतलब देखा जाए तो रासायनिक खाद की वजह से हमारा खर्चा भी बढ़ रहा है और उत्पादन भी नहीं हो रहा है। इसलिए रासायनिक के ऊपर हम ज़्यादा दिनों तक खेती नहीं कर सकेंगे, हमें जैविक की तरफ सबको आना ही पड़ेगा और ठीक से जैविक का अभ्यास कर कर स्टडी कर कर ही खेती करनी पड़ेगी।
जैसे आपने ये प्रशिक्षण दिया है और आने वाले समय में और किसी को अगर कोई ज़रूरत लगती है तो आप आओगे क्या?
ज़रूर, क्यों नहीं, बुलाओगे तो सब आएंगे।
आपका शुभ नाम क्या है?
माउली, माउली कब से?
कहाँ से हो आप?
महाराष्ट्र से।
सर आप कहाँ से हो?
मैं शिवराज सिंह रघुवंशी इंदौर से हूँ। प्रतिभा सिंटेक्स का जो वसुधा स्वराज प्राइवेट लिमिटेड जो एक मिशन चल रहा है ऑर्गेनिक खेती को प्रमोट करने के लिए, उसमें कपास की ऐसी वैरायटियाँ विकसित कर रहे हैं हम जो कि जैविक कृषि तंत्र में अच्छे से उत्पादन दे सकें। तो मुझे अभी मालूम हुआ कि ये ये तंत्र जो है मोनोपोडिया जो अनवांटेड ब्रांचेज होती हैं उनको काटने की तकनीक सिखाने आए हैं, तो उसको सीखने के लिए मैं भी आया और उसका जो गणित बताया उससे मैं बहुत खुश हुआ। मैं इसलिए आया कि ऐसा कुछ प्लांट ब्रीडिंग जो एक विज्ञान है पौधे का जात बनाने का, उसमें ऐसा पौधा बनाए हम जिसमें ये काटने का झंझट ही ना रहे, उसमें जो अनवांटेड ब्रांचेज ही ना आए। तो इनसे ये ज्ञान जान करके मैं अपने रिसर्च को उस दिशा में मोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ, जिससे कि किसान को खर्चा हो। अभी उसकी कटाई करेगा, मजदूर लगाएगा, फ़ायदा तो होगा उसको, बढ़ेगा तो सही। जैसा इन्होंने बताया उतना संभव है। अगर ये बोल रहे हैं कि चार बाय एक फीट पर पौधे को लगाते हैं और उसकी अनवांटेड शाखाएं हैं उनको काट देते हैं, तो बीस से लेकर के अट्ठाईस क्विंटल तीस क्विंटल तक का भी अनुमान गणित के हिसाब से आ रहा है हमारा। अगर अट्ठाईस नहीं आता तो बीस।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।